हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। तो जी, कल मैंने सलवार की जो आपको सिलाई दिखाई थी, ये उसी की कुर्ती है। तो इसकी कटिंग कर रही हूँ मैं। तो ये आगे के पार्ट की कटिंग है, नाप लगा रही हूँ। तो यहाँ पर मैं लॉन्ग कुर्ती बना रही हूँ। इसका फुल साइज़ हो गई, तैयार साइज़ है चालीस इंच। तो वही मैं यहाँ पर कटिंग कर रही हूँ। तो ये फ्रंट कर रही हूँ अभी कटिंग, एक साथ नहीं किया क्योंकि उसमें है ना फिर बाजू के लिए कपड़ा नहीं बचता अगर एक साथ कर देते हैं तो बीचों बीच, क्योंकि ये जुड़ा होता है आगे और पीछे का पार्ट। तो ये अलग अलग करके फिर मैंने साइड से पीछे की पार्ट को मैंने कट किया ताकि ज़्यादा कपड़ा बच जाए और बाजू के लिए ज़्यादा कपड़ा निकल जाए। तो उसके बाद ये मैंने कटिंग कर दी। यहाँ पर मैंने बाजू के लिए कपड़ा निकाल लिया, देखा ज़्यादा निकल गया ना। तो यहाँ पर मुझे चुन्नट डालनी है बाजू पे, ऊपर भी और नीचे भी, तो इसीलिए मैंने ये किया। तो आगे और पीछे के पार्ट मैंने मुंडे दोनों जोड़ दिए हैं और एक साथ ही मैं गला बनाऊंगी आगे और पीछे का सेम। तो ये मैंने एक पट्टी ले ली है। तो दो दो इंच पे हमें यहाँ पर मार्क करना है सारे पे। तो जितना मेरा गला है ना उस हिसाब से मैंने पूरा साइज़ ले लिया है आगे और पीछे का। तो सोलह इंच आगे का था, सोलह पीछे का, तो टोटल था बत्तीस। तो एक इंच ऊपर ले लिया है मैंने और फिर यहाँ पर कट लगा दिया दो दो इंच पे। दो दो इंच पे कट लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम निकाल देंगे इसमें। तो ये मेरी पट्टी पूरी तैयार हो गई है। इसके बाद हम इसके कोन बनाएंगे, तिकोन। तो यहाँ पर हम सिलाई कर लेते हैं। तो अलग से जो चार चौकोर कपड़ा लेकर बनाते हैं ना, वो नहीं किया मैंने, सिंपल तरीका ये मैंने सीखा था तो उसी के तरीके से मैंने किया है। तो यहाँ पर ये पट्टी हम तैयार करने के बाद ऊपर से भी सिलाई लगा लेंगे ताकि ये बिल्कुल मजबूत हो जाए। फिर इसमें फिनिशिंग लाने के लिए जो नीचे एक्स्ट्रा कपड़ा है उसी को फोल्ड करके ऊपर हम इसमें अटैच कर देंगे ताकि इसकी फिनिशिंग जो है वो अच्छे से आ जाए। फिनिशिंग आने के बाद इसमें जो है जो हमें पट्टी लगानी है गले पे वो आसानी हो जाती है। तो सामने के सीधे की तरफ हम ये पट्टी रखेंगे, उल्टी रखेंगे। फिर यहाँ पर हम पूरे गले पर इसको ऐसे अटैच कर देंगे। पूरे गले पर अटैच करने के बाद फिर हम इसको बाहर की साइड फोल्ड कर देंगे। तो जैसे ये लग गई है पूरी पट्टी, तो आप देख रहे हैं ये लग चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे। इससे क्या है, गला भी हमारा तैयार हो जाएगा और ये पट्टी भी लगकर हमारी रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने ये अंदर की साइड फोल्ड कर दिया है। फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर मैंने एक बार सिलाई और लगाई ताकि ये मजबूत हो जाए पूरा। फिर अंदर की साइड जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम उसी में फोल्ड कर देंगे ताकि फिनिशिंग अच्छे से आ जाए। तो ये पूरा पट, पूरी पट्टी मेरी लग चुकी है आगे और पीछे। तो इस पे मैं यहाँ पर मुझे ये खाली खाली लग रहा था तो मैंने यहाँ पर ये मिरर वाली लेस है तो मैंने ये भी इस पर लगा दी और आप देख सकते हो कितना अच्छा लुक आ रहा है इसमें। तो इसको हम अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद बारी आती है स्लिप की। तो यहाँ पर मैं चुन्नट डाल रही हूँ, थोड़े थोड़े आधे आधे इंच पे हम यहाँ चुन्नट डालेंगे। तो वो आप पे डिपेंड करता है आपको ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए। तो यहाँ पर मैंने चुन्नट डाल दी है। मुझे चाहिए यहाँ पर आठ इंच, जो मेरी बाजू बंद जहाँ पर करूँगी तो वो मुझे चाहिए साढ़े चार इंच। तो यहाँ पर मैंने पट्टी जोड़ दी है। पट्टी जोड़ने के बाद ऊपर इसके फोल्ड कर कर इसी में फिनिशिंग आ जाएगी, तो हमें एक्स्ट्रा पट्टी लगानी नहीं पड़ेगी, ये इसी को हम जोड़ देंगे। तो ये बाजू मेरी हो गई है तैयार। तो ये ऊपर जो है यहाँ पर हम बीच में कट लगा लेंगे ताकि हमें सेंटर का पता चल जाए कि ये सेंटर है। तो हम मुँह डालेंगे और एक सेंटर जो हमने निशान लगाया उस पर लगाकर ऊपर हम यहाँ पर आधे इंच पर यहाँ पर एक प्लेट डालेंगे। तो आधे इंच पर ही एक और प्लेट डालेंगे, तो दो इस साइड और दो इस साइड सेम सेम हमें प्लेट डालनी है। तो सेंटर के मुड्डे के बीच में से हमें स्टार्ट करनी है। तो स्टार्ट करने के बाद ये पूरी जहाँ तक लास्ट है वहाँ तक हमें ये बाजू जोड़ देनी है। तो दूसरी साइड भी मैंने ऐसे ही किया। तो यहाँ पर मैं बाजू रख लूँगी और मार्क कर लूँगी जितना मुझे चाहिए। तो मुझे यहाँ साढ़े चार चाहिए नीचे और ऊपर जो मेरा मुड्ढा है साढ़े छः मैंने कटिंग किया था, तो उसी के हिसाब से मैंने यहाँ मार्क कर लिया। मार्क करने के बाद पूरी हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर। तो पूरी ऊपर से लेके नीचे तक हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो दूसरी साइड भी हम ऐसी करेंगे। ऐसे बाजू लगाने से है ना सिंपल भी है और अच्छी भी, मतलब जल्दी भी लग जाती है, उसमें टाइम लगता है और सही से सेट भी नहीं हो पाती है। तो एक साथ ऊपर और नीचे से हम फिटिंग करेंगे। तो ये
मेरे तुम्हारे ख्वाब वो सारे देखे थे जो सच होंगे नहीं, होंगे जुदा ना। तुमने कहा था आएगा पर ये सोचा नहीं, ये भी कहा था तुमने मुझे मैं दूर न जाऊँगा। कभी तुम्हें याद मेरी।